हर सिदी थाना अंतरगत हम लोग अभी एक छेत्र में हैं और छेत्र इसलिए बोल रहा है कि सरे है अब किसी गाउं का भी नाम रखना उचीत नहीं है लेकिन आए दिन यहाँ पे चोरी की जो घटना है लगतार बढ़ती जा रही है और यह जो मोटर साइकिल आप देख रहा है यह कई से नहीं से चोरी करके लाया गया है थोड़ा सा आगे आज़े और दिखा दिजे इसलिए है कि मोटर साइकिल रहके भी चोर फारार है और यहाँ पे ग्रामीन लोग आए हैं देखने के लिए और बात करते हैं कि आखिरी कई से दिखाई दिया और किस तरह दिखाई दिया कि हाला गूला हुआ है लेकिन बता दे कि इसी छेत्र में कुछी दिन पहले हम लोग वीडियो बनाए थे और एक बड़ा से LCD मिला हुआ था और उस LCD को थाना परभारी के दोवारा जब्त कराये गया और थाना में भेजा गया लेकिन बता दिया जाए यहाँ पे ग्रा पकड़ते हैं समान को जब्त करा देते हैं उसके अलावा कुछ नहीं होता है इसमें भी साइद वहीं होगा चोर फरार है तो चोर को कौन खोजेगा पुलिस के काम है चोर को खोजना लेकिन गिरामीनों का ये कि सोयोग रहता है कि कोई भी समान अगर मिलता है तो सब सब पह पहले आये हैं देखे-था दीक भी लगा टा ओथा तो आकर गाड़ी खड़ा कि हम भता राए हैं भ surge का है रात में गाड़ी को इल आ कर यहांपर लागा कर चला ऻया हैं हंडिल लॉट निल लॉट ट्यायोए उट आ तेल भी नहीं है इसमें बाकि जो पहले आया है उन्हों पता करिए क्या मता रहा है अखिर चुरा के गाड़ी घौरे का यह ना ले गल कि यह रख दला अब माले नी रख दला अब में का कमी बेशी रहा हल तब रख के चल गलबा ऐसे लोग आल महर मैदान करें सरे में तब देख लगतार चुरी होता सामान इस अरे में फेक के लोग सुवाड़ नीड़े, सता सामान रहे तेरह ना अब मैदान करें अलोग पर देख लग मालग बुद worldly क tumb आते है अधिर, ग्राम लोग उरा अधिर भाए को जल पनी है यह उताला कर लोग यह जाम्यून आज, आज तब अलोग जजने यहां पर गणमान प्यक्ति हैं इंसे भी बात करने का प्रयास करेंगे का कही हैं जनकारी जनकारी यह सुबह लोग लेटिन के लिए आये हैं तो इधर से रिटरन जब गए तो उन लोगों ने गाउं में बताया कि हम वहां जंगल में एक मर्साइकल लगा हुआ है रास्ते के किनारे लगा हुआ है तो हम लोग आये यहां देखने के लिए यह कोई नया बात नहीं है इसके पहले भी बहुत सारे मर्साइकल हुए हैं यल हरसिदी पुलिस को आपना आके समान ले जाती है जबत कर लेती है लेकिन इस पर कोई कड़ी करवाई कभी नहीं हुआ एक बार अगर इसको अगर कड़ा करवाई हो जाता तो फिर ऐसा देखने का दिन नहीं आना था अगर पुलिस अगर घूमती रहती तो इस तरह के घटना बार-बार तो इस जगह पर नहीं होता घूमती होगी जहाँ पर चोर नहीं मिलते होंगे वहाँ पर घूमती होगी जहाँ चोर मिलेगा वहाँ थोड़ी घूमेगा पुलिस समान मिल जाता है और चोर नहीं मिलता है। हाँ, लेकिन यहां के गरामिन अपना जो है जोखिम ले के पूलिस को किसी तरह समान दे देती है। पुलिस अगर एक बार अगर अच्छा करवाई कर देता तो फिर एसा दिन देखने को हम लोग को नहीं मिलता हरसिधी पुलिस से केतना खुस है हरसिधी पुलिस से खुस तो यही है कि हम लोग सांती से नहीं रह पाते हैं पुलिस तो कोई करवाई करती नहीं है और चले जाने के बाद जाज पड़ता लोगा और उसी जगा पर इखाड़ा कर दिया जाएगा आखिर जिनका भी गाड़ी अगर वीडियो आप देख रहे हैं अगर रेड कलर का गाड़ी यह सीडी डिलक्स है तो आप हरसीदी थाना में संपर्क कर सकते हैं कहा है कि इसके बा बोलोरो चोरी हो जाता है मोटर साइकिल चोरी हो जाता है बड़ा बड़ा कपड़ा दुकान का सेटर तोड़ दिया जाता है लेकिन हरसीदी थाना परवारी के दोवारा कोई करवाई नहीं होता है करवाई में यहीं होता है कि आप आवेदन दीजेगा आपका आवेदन ले बताईएगा और चोर आखिर चोरी करके इसी एरिया में काई छोड़ जाता है यह जरूर बताईएगा अब ही जब सुबह में लेटिंग करना है तो पता चला कि गाड़ी यहां पे है किसी वेक्ति क्या सुनने में आया था सुननें थे क्या अधिर चोर आखिरट करके लाताई और इसी एरिया में खोड़के चला गाताई गहां पेच लीना तो इधर कर खोड़ेगा आई vir Колे तो यह उसकता है एब हो सकता है अगर कहीं दूसरे जगर कर चोर चोरी किया है लेकर जा रहा है गाड़ी के पैट्रोल खत्म हो व सकता है यहां पर लगाकर चला गया हो खुलता है इसिस चोरी से पूल खुलता है और चारी को लगबना बोड़ जाता है वहां के थना पर दो कुछ का करेंगे लेकिन आप हमें नहीं पकड़ सकते हैं तो हर सिधी थाना के बारे में के बारे में क्या सोचते आप कमेंट